नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जोधपुर शहर सहित समूचे मारवाड़ में नव वर्ष की सुबह सूर्य देव की किरणें धुंध की चादर लपेट कर आई। यहां आज दोपहर तक घना कोहरा बना रहा। अल सुबह पो फटने पर लोगों की आंखें दूर तक देखने में अक्षम रही। शहर की सड़कों पर सुबह से ही सन्नाटा रहा। सर्द हवाओं ने इस बार नव वर्ष का स्वागत कर दिया। जिला मुख्यालय स्थित पीआरओ ऑफिस में शुक्रवार सुबह अचानक आग लग गई। आग लगने से ऑफिस में रखा कंप्यूटर, टेबल, सीपीयू, फाइलें सहित अन्य सामान जलकर राख हो गया। सूचना पाकर दमकल मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पाया। आरंभिक जानकारी के अनुसार आज सुबह ऑफिस में आग लगने से हड़कंप मच गया। आगजनी के समय ऑफिस बंद था। आग की सूचना मिलने पर इसे खोला गया। दमकल को भी सूचना दी गई। दमकल कर्मचारियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने वर्ष 2020 में जोधपुर रेंज में 45 ट्रैप कार्रवाई की और तीन राजपत्रित अधिकारियों को जेल की सलाखों तक पहुंचाया। वहीं तीन मामले पद के दुरुपयोग और दो प्रकरण आय से अधिक संपत्ति के दर्ज किए गए। ब्यूरो के डीआईजी डॉक्टर विष्णुकांत ने बताया कि 2019 में 18 पद दुरुपयोग के केस बनाए तो 2020 में तीन केस ऐसे सामने आए। वर्ष 2019 में चार लाख तीन हजार चार सौ रुपए की रिश्वत राशि जब्त की गई थी, जबकि 2020 में चौदह लाख छियालीस हजार पांच सौ रुपए की राशि जब्त की गई। बीकानेर के रेल यात्रियों को अगले साल काफी सुविधाएं मिलने वाली हैं। इनमें लालगढ़ स्टेशन के सैकेंड एंट्री व बीकानेर स्टेशन के सैकेंड एंट्री में बन रहा नया वेटिंग हॉल शामिल है। लालगढ़ की सैकेंड एंट्री का निर्माण करीब दो करोड़ रुपए की लागत से किया जा रहा है। कोरोना के चलते मार्च में यह कार्य बंद करवा दिया गया था। जून लास्ट में दोबारा शुरू हुआ, अब फिनिशिंग वर्क चल रहा है। जैसे ही स्टेशन पर ट्रेनों का संचालन बढ़ेगा, जरूरत के हिसाब से एंट्री को शुरू कर दिया जाएगा। कोरोना संक्रमण के बचाव के लिए सरकार की ओर से टीकाकरण किया जाएगा। इसके लिए जोधपुर जिले में कोविड 19 वैक्सीनेशन अभियान के लिए मॉडल वैक्सीनेशन सेंटर स्थापित किए गए हैं। एडीएम अंजुम ताहिर सम्मा एवं मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बलवंत मंडा ने शहरी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रेजिडेंसी स्थित मॉडल कोविड वैक्सीनेशन सेंटर का निरीक्षण कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया तथा आवश्यक निर्देश दिए। सीमा सुरक्षा बल बीकानेर सेक्टर के पुष्पेंद्र सिंह पहले ऐसे डीआईजी हो गए हैं जिन्होंने राजस्थान के पश्चिमी सरहद पर हाड़ कंपा देने वाली इस ठंड में भी एक सौ अट्ठावन दशमलव छह किलोमीटर फेसिंग के साथ साथ नॉन स्टॉप पेट्रोलिंग की है। उनकी इस गतिविधियों से सीमा पार पाकिस्तान में हड़कंप मचा हुआ है। डीआईजी पुष्पेंद्र सिंह ने उनतीस दिसंबर को सांचू पोस्ट से पेट्रोलिंग शुरू की थी। पांच अफसर, दस जवान और गाड़ियों का लावाजमा भी उनके साथ रहा। इस दौरान वे गाड़ी में नहीं बैठे, ऊंट पर चढ़े, साइकिलिंग की और पैदल चले। सरकार के चलाए जा रहे अभियान राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत जोधपुर शहर के नियमों के विरुद्ध तंबाकू व गुटखा बेचने वाले दुकानदारों के चालान काटे गए। साथ ही आमजन को तंबाकू के उत्पादन की बिक्री न करने व तंबाकू से होने वाले दुष्प्रभावों के बारे में भी जानकारी दी गई।
बीकानेर जिले के 18 ऐसे गांव हैं जहां के किसानों ने 24,000 बीघा से अधिक जमीन सोलर कंपनियों को या तो बेची है या लीज पर दी है। अच्छी कीमत किराया मिलने से इनके घर में भी खुशहाली आई है। ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर से जुड़ने के बाद बीकानेर सोलर एनर्जी उत्पादन का हब बनता जा रहा है। बीकानेर के कोलायत, गजनेर, जामसर और लूनकरणसर क्षेत्र के गांवों में बड़े पैमाने पर सोलर प्लांट्स का काम जारी है। प्राइवेट सेक्टर की 40 में से Azura, Avaada, Renew power, Sameja Dhameja solar power company ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है। नेहरू युवा केंद्र संगठन को राष्ट्रीय जल मिशन, जल शक्ति मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा कैच द रेन जल शक्ति 2.0 कार्यक्रम में युवा सहभागिता के लिए जिम्मेदारी दी गई है। नेहरू युवा केंद्र जोधपुर के जिला युवा अधिकारी राजेश चौधरी ने बताया कि इस कार्यक्रम के प्रथम चरण के तहत प्रत्येक जिले के 50 गांवों को सम्मिलित किया जाएगा। संत ललित प्रभ सागर महाराज ने कहा कि हार और जीत का संबंध हमारी सोच पर है। मान लिया तो हार होगी और ठान लिया तो जीत। संत प्रवर जोधपुर के रातानाडा स्थित अजीत कॉलोनी में आयोजित धर्म सभा में श्रद्धालुओं को संबोधित कर रहे थे। संत ललित प्रभ और डॉक्टर मनीष शांति प्रिय सागर महाराज के रातानाडा पहुंचने पर श्रद्धालुओं द्वारा स्वागत अभिनंदन किया गया। जोधपुर के गजानंद मंदिर रातानाडा के पुजारी मनीष अबोटी को विश्व हिंदू सेवा संघ में धर्मगुरु पद पर मनोनीत किया गया। संघ के प्रदेश संरक्षक उप महापौर किशन लड्डा द्वारा धर्मगुरु को शॉल उड़ाकर सम्मानित किया गया। जोधपुर के सरदारपुरा बी रोड व्यापारी संघ एवं जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में मिशन जीवन रक्षा के तहत एमडीएमएच रक्त कोष में आपातकालीन प्लाज्मा डोनेशन शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें 20 लोगों ने दूसरे के जीवन रक्षार्थ अपना प्लाज्मा डोनेट किया। कोरोना के संक्रमण की रोकथाम को लेकर जोधपुर नगर निगम की ओर से चलाए जा रहे जन आंदोलन अभियान के तहत मकराना मोहल्ला में नुक्कड़ नाटक का आयोजन किया गया। पार्षद जाफरान की पहल पर निगम की ओर से आयोजित इस नुक्कड़ नाटक में लोक कलाकारों ने आमजन को कोरोना गाइडलाइन की पालना करने का संदेश दिया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।